नमस्कार मैं हो चित्रता सान्या रविवार यानि 28 मई को नए संसत भवन का उद्गाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे संसत में विपक्षी दलों ने सरकार से मांग की है कि संसदिया परंपराओं और सम्विधान की वेवस्था के हिसाब से नए संसत भवन का उद्गाटन राश्ट्रपती द्रौपदी मूर्मू के हाथों होना चाहिए लेकिन सरकार ने विपक्ष की मांग को खारिच कर दिया है सरकार के इस रवईय से दुखी विपक्ष ने संसत भवन के उद्गाटन समारों का बहिशकार करने का फैसला किया है इस सिलसिले में उन्निस राजनेतिक दलों ने एक बयान जारी किया है इस बयान में संसदियों परंपराओं का हवाला देने के साथ साथ ये बताया गया है कि समविधान के आर्टिकल 79 के मताबिक राश्टुपती लोगसभा और राजसभा को मिला करी संसद बनती है इस लिहाज से राश्टुपती को ही संसद के भवन का उद्धाटन करने का विशेश अधिकार है लेकिन इस बयान में एक और जरूरी सवाल उठाया गया है ये सवाल राश्टुपती द्रौपदी मुर्मो की आदिवासी पहचान से जुड़ा है विपक्ष ने कहा है कि देश की पहली आदिवासी महिला राश्टुपती को अपमानित किया जा रहा है इस मसले पर हमने भी अपने सोशल मीडिया पेच पर लोगों से ये सवाल पूछा था कि क्या ये संसत भवन के उद्गाटन पर राश्टुपती द्रौपदी मुर्मो को आमंत्रित नहीं करना क्या राश्टुपती और आदिवासीयों का अपमान है इस सवाल पर करीब 2000 लोगों ने प्रतिक किया दी है इस सवाल पर जवाब देने वालों में करीब करीब 95-96 प्रतिशल लोगों ने कहा है कि विपक्ष का कहना सही है वे समझते हैं कि नए संसथभवन का उदगाटन का अफसर राश्टुपती द्रौपदी मुर्मो को ही मिलना चाहिए था जब बीजेपी ने द्रौपती मूर्मू को राश्चुपती के लिए चुना था तो पार्टी ने देश को पहली आदिवासी महिला राश्चुपती देने का श्रय लिया था तो क्या आब बीजेपी ये कह सकती है कि राश्वपती की आदिवासी पहचान माईने नहीं रखती है क्या बीजेपी पर ये आरोग सदा सदा के लिए नहीं चस्पा हो गया कि उसने एक आदिवासी को संसत भवन का उधगाटन नहीं करने दिया इस मसले पर देश भर में बहस चल रही है और मुझे लगता है कि ये बहस अगले लोगसभा चुनाओ तक चलेगी लोगसभा चुनाओ से पहले कई राजियों मसलन मध्यप्रदेश, च्छतीसगर और राजस्थान में विधान सभा चुनाओ है क्या इस मुद्दे का इन राजियों के चुनाओ पर कोई प्रभाब होगा क्योंकि इन सभी राजियों में आदिवासी मद्दाता महत्वपूर्ण है इन सभी बातों को समझने के लिए हमारे साथ चतीसगर से एक बड़े आदिवासी नेता जोड़ रहे हैं वे राश्ट्रिय अनिसूचित जनजाती आयोग के अध्यक्ष रह चुके हैं चतीसगर में बीजेपी के अध्यक्ष रहे थे और एक समय चतीसगर के मुख्य मंत्री पद के दावेदार भी थे हाल ही में इन्होंने कॉंग्रेस पार्टी जोइन की है जी हां हमारे साथ राइपुर से नंद कुमार साय जी जोड़ रहे हैं नंद कुमार जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है आपको मालूमी होगा कि संसत के नए भवन का उद्गाटन रविवार को हो रहा है और प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी ये उद्गाटन करने वाले है आजबकि विपक्ष का कहना है कि ये राश्ट्रपती का वेशिश अधिकार है कि वे संसत के नए भवन का उद्गाटन करें विपक्ष का ये आरोप भी है ये आदिवासी राश्ट्रपती का अपमान है आपकी क्या राय है और देश का जो संसत भवन है और संबाइधानिक भवन किसी जलका नहीं है और राश्ट्रपती जो पद है देश का संबाइधानिक पद है और इसलिए अगर पहले कभी न किया गया हूं लेकिन पहले तो कभी जन जाती समाज आविवासी समाज से कोई राश्ट्रपती भी नहीं हूए तो राश्ट्रपती तो अभी है आपने बनाया है और इस कारण से अगर इस समय माननिया राश्ट्रपती महदया द्रोपदी जी से इस संसत भवन का जो देश का संबाइधानिक भवन सब्सक्याइब लुक्तर्स के नियुक्तर सब्सक्राइब सब्सक्राइब करने सब्सक्राइब दो कुछ नई बातें भी तो हो सकती है जो नहीं हुआ है आप नहीं हो सकता है कि मैंने पठ्र रिखा है इस विसे में वह उब्री काफी वइरल हुआ हमने यहीं समबातों को ही सब राजबतِ Lebha喜欢 की दो कर 수 होता है वो संभाइधानिक प्रखान है और इस संभाइधानिक भावन है बहुत अच्छा होता और मैंने उसे निविदन किया पत्र भी लिखा उसको वाइरल भी किया है लेकिन अब क्या होगा यह हमने तो कहा है और उस पर बढ़ी बहुत चल रही है मुझे लगता वह कराएंगे कि नहीं लेकि विशला रखा गया है और काफी प्रचारित हुआ है बहुट डिसकस EL हो रहा है बहुत सले कि समय लोगों ने इस विशला एक और था कि दल उस लोकारफन film में जायेंगे कि नहीं जाएंगे, उत्यकर नहीं कर पा रहे हैं, उसलोग उसका बहिसकार करने वाले हैं, ये भी बात आई, इसलिए ये चर्चा तो चल गया है, मैंने अपना अभिमत प्रस्तुप किया है कि अगर माननिया राश्पति मोहदया से कि संसत भौन का लोकार कुन करा जाता है, तो उससे बढ़िया, उससे सुंदर और उससे एक नया उदाहन देश में प्रस्तुत होगा, और मैं समझता हूं कि इवल देश नहीं, दुनिया में इसकी प्रस्तुत होगा। जी, जौपति मुर्बो देश की राश्पति चुनी गई तो आदिवासी समुदायों में काफी उच्सा देखने को मिला, शायद बीजेपी की जमीन भी आदिवासी इलाकों में मजबूत होई थी, अब जब ये लगा है कि सरकार ने एक आदिवासी महिला राश्पति को एक वरग से चुफेB हैं, लेकिन मैं समझता हूँ राश्पति के इवल कि समाध के नहीं हैं, संपूर देश के संभय धानिक निरा। इसलिए मैं समझता हूँ किसी जाती वर्दुक्षे जो लोग हों जो प्रबुद्ध हैं जो इस किसे को समझते हैं देश पर जिनका एक बहुत बड़ी आस्था है और देश हर हालत में आगे बढ़े पीछे ना हटे आगे से भी ये देश उपर जाए और जो देश कभी प्रकार का उदाहरन है इस देश में और बहुत सारे कभीयों ने अलगलत प्रकार के इस देश पर अपनी भावना को उडेला है किसी ने लिखा मैं लिखा हूँ इस देश के लिए कि लाना प्रकार की भावों को भीड़िक्ति कती हिमाले के आंगल में उसे प्रसम किरनों का देव पहार उसा ने हस अभिलंदन किया और पहनाया ही रतार जगे हम लगे जगाने विश्व लोक में फैला फिर आलो ब्योमतम पुंज हुआ तब नास अखिल संसिती हो उपी असम बिमल बारी ने बिनाली कमल कोमल करमे सप्थी सब्त स्वर सब्त सिंधू में उखे फिरातम मधुर साम से ने अनेक बाते हैं अनेक प्रकार की लोगों किया जाता है तो मैं समझता हूँ एक नया एकिहास एक नहीं प्रशिष्षा इस बेस को नए सीरे से में प्राप्ष होगी ऐसा मुझे मेरा सोच है लेकिन अब कुछ लोग लोब सम्वराण नहीं कर पान है अब पैसे करो मामला यह है कि अगर हम बनाए हैं तो हम ही करेंगे या जो भी बाते हैं लेकिन मैं निवेजन करना चाहता हूँ माननी आप माननी प्रशान मन की बहुत बरिश्ष्ष बहुत सिनियर हैं हम लोग लंबे समय स मेरा तीसरा सवाल है बीजेपी सरकार आदिवासियों के लिए काम करने या नीती बनाने का दावा करती है आप बीजेपी में लंबे समय से रहे हैं क्या ये दावे सही हैं नीतियां बहुत बनाई गई हैं अलग अलग प्रकार से लेकिन कोई नीती जमीन पर जब तक नहीं उत्रे उन लोगों तक जब तक नहीं पहुंचे तो नीतियां तो कागजों में या किताबों में रह जाते हैं और मैं समझता हूँ प्रसासनिक तोर तरीता जो नीतियों को सामाने लोगों में भी जनजाती हो या अन्य दूसरे लोग जो हूँ और खास करके जो जनजाती समाज है आविवाती समाज जो जंगलों में पहाडों में रखते हैं वहां तक नीतियों को पहुंचाने के लिए अत्यंत प्रभावी समरफित और उनके लिए भी जो सबकुछ निवशावर करने को तयार हो इस प्रकार का प्रसासनिक विवस्था जो नहीं है इसलिए कानूर अनेक प्रकार से बने के लेकिन उस समाज तक जो पहुचना से ही ओ तो अभी पहुचा नहीं है हम बहुत चिंतित हैं कि ये जो जनजाती समाज में प्रिमिटिव ट्राइब में हैं कोरवा, कमाग, विरोर, पंडो, बईगा, प्रिमिटिव ट्राइब में हैं इसे कहा जाता है माननिय, राश्पती महोदय के दक्सक कुट हैं यह समाज अभी इस समाज को कैसे बचाया जाए, समाज में बहुत सारी पूरितिया हैं, सराप पिने की प्रसार direction समझ से है उसके कारण यह समाज बहुत महने कहीं 200 लोग हैं कहीं कुछ लोग हैं कहीं इस समाज को बचाया कैसे जाया है, बड़ी भारी चिंता है और ये सबसे बड़ी गुरा ये समाज में सराव की इस समाज में आप कभी देखे जाएंगे किसी गाउं में तो 30-35 साल से अभी कुमर वाले लोग नहीं है कि बड़ा चिंता का भी से इसलिए समाज में कानोल को जो बनाये हों कैसे पहुंके उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है कि समाज को कैसे बड़े नेता रहे हैं पार्टी का ये दावा है कि वो आदिवासी समुदायों और नेताओं का सम्मान देने का काम कर रही है इसमें कितनी सच्चाई है उत्तरफदेश को तोड़ करके उत्राखन बना और मद्धवदेश को तोड़ करके शक्तिस गर बनाएं और ये शक्तिस गर और जारकन इसको तो कह सकता हम कि जनजाती ये बहुल छेट रहे हैं और इनको बनाया गया अच्छा इसी विए कि यहां पर जनजाती समाझ ही सभी प्रकार के दाइतों का निर्वहन करें और इस समाझ में भी नीचे से लेकर के उपर तक सत्ता में हर बर्ग, हर इस तरक के दाईतों को धारन करने की छमता इन में दिशित हो, और वो स्वैम भी सत्ता का संचालन कर सकें, अपने लोगों के लिए कर सकें, और उनमें भी धीरे-धीरे इस प्रकार की स्थिती निर्मिच हो, कि वो सभी प्रकार की और प्रसासल में श्रेश तर्ट प्रसासलिक ग्रेवसा को स्थापित करने में भी समर्थ हो सकते। इसके लिए बनाया गया था लेकिन आज तक मुझे समझता हूं जारखन में यदा कदा समय जनजाती वरगता को इसी सिनिस्टर हुआ है तो मुझे इस वरण होता है। लेकिन शतिसगर में तो आज तक ये बनाया नहीं गया। बहुत बार्षा इस्तर का उसर आया हुआ था। लेकिन ये बोला गया कि नहीं आपको बनाना था जीते नहीं। मेरे साथ भी ऐसा हुआ। अजीद जोगी से लड़ गये। दोहजार स्पील में। और लड़ा में ही था उसके प्लाव। और ऐसी लड़ाई लड़ी थी कि नगर घड़ी चौक में बाशी चार्ज हुआ मेरा पाउं फ्रेक्टर हो गया। एक सोचास्ट लोग भाइल हुए। उसके बाद सरकार बनी। और उस समय ये कह दिया गया कि बढ़े बनाना तो आपसी तो था लेकिन आप चुनाओ नहीं जीत पाए। मैं कैसे जोगी से हम लड़े थे। दूसरा जेकर मैं बोला था कि मरवाहि से हम लड़ करके कि चुनाओ जीत के आओंगा मैं अपने स्थे पर सब्करा से लेकिन इन्होंने शर्यन से यह किया भी जीत कि मैं वहां फारम भर के तब करा विजहां सवाच्ट वहां टिकिट नहीं गिया गया और खाली हम लड़े मरवाहि से और वहां जीतने का तो सवाल नहीं था लेकिन हम लड़कर के सरकार बनाते हैं बहुमत में भारती जंता पार्टी आ देए फिर कहने रगे रहे आपकी को बनाना था रकिन आप तुनाओ नहीं गीच पाए मैंने कहा मुख्यमंसी बनने के लिए पहले से तुनाओ जीतना कहां जरूँए छे महिने में आना है संभिधान मे इसी व्यवस्ता है आप क्यों नहीं कर सकते हैं जब कुई जिवाल लेखन में नारों में पोस्टर में पंप्लेट में सब जेकर लिखा था कि अगर हमारी सरकार आई भारती जंता पार्टी की तो यहां जनजाती मुख्यमंती होगा और नंद गुमार साय मुख्यमंती बने तो आप यह कह रहे हैं कि बीजेपी आदिवासियों के विकास और सम्मान के जो दावे करती है और जो सच्चाई है वो बिलकुल मेल नहीं खाती है मैं मानता हूँ कि यह जनजाती के खेवर में कभी नहीं है यह यहां देखिए अभी मैंने तो छोड़ दिया यह सिती बनी थी कि हमको कहीं किसी तार्चम में न बुलाना बड़ी मिठीग में त्येवल सामाने सदस्त था इसना सीनियर में मद्ध प्रदेश में भीजेपी का मैं उस जमाने में जब अटल भिहारी बाद की राजमाता सिंधिया उसा भाव ठाकरे और कुंदर सिंग भंडारी बहुत बड़े-बड़े नेता हुआ तो उस जमाने में तुम बहुत महातों मिलता थाम लो यह दूसरे प्रकार के बीजेपी वाले जो बाट में आए इनको बड़ा पता नहीं क्या परिसानी है सब कहीं पर मद्ध पिश्व में बहुत सारे नेता हैं रांसे पहस्एंदर उड дальше कुं। जी बीजेपी की काफे आलोचना हुई कि उसने आदिवासियों के हकों में बने कानूनों को डीला करने की कोशिश की है पूरी तरह से जनजातियों को मदद करने की बात केवल दिखावा, केवल प्रोपोगेंडा है नहीं करते नहीं है, यह जो नौर्शिस्ट का इलाता है, यह पूरा ट्राइबल है वहाँ पर जो मैंने प्रमुख बनाया जाना चाहिए, उसके पद भी है वहाँ पर, कमीशन अलग-अलग बने हुए है एक चौकिदार को वहाँ कहीं भी शादिये हैं, कभी बनाते नहीं आज को आपको बतागूं अभी, मैं जब था नेशनल कमिशनल हर्षी लोग चाहिए, उसमें मेरे समय में मैं बोल करके कराया था, पांच लोगों की मेंबर होती है उसी समय के वह बनाया गया था, अभी एक हर्ष चोहान है अध्यर्च और एक कोई औरी सासे मेंबर है उसके अलावे तीन लोगों की कमिशी भी बनाई थे, वह ऐसी चल रहा है, किनके मने प्रवल जनजाती विरोधी, कभी उठे नहीं, कभी बैचे नहीं, इस साइब की योजना होती है मैं जब कमिशन का चेयर में था, उस समय एक घटना हो गई उस्तर प्रदेश के ओप किनारे कहीं कर, जनजातीयों के साथ कोई जमी नुमिन वाला माँ मैं वहाँ जाने के लिए निकला, तो सरकार में बैठी हुई लोग, वीजे पीचे, तो कहने लगे आप मज जाए, उस सल्तर देश में हमारी सरकार है, इसा होगा, वह इसा होगा, मैं का सरकार की क्या ले नुमिन वहाँ पर जनजातीयों के साथ अन्याय हुआ है, मार्किट और मैं बहुत कोशिश किया जाने के लिए जबरजस्ती बोल करके हाँ जोड़ करके का कि आप मती जाए, यह बीजे पी का सोच है, उसका एक नमूना आपके बताए, जाने नहीं गिया है, यह तो इस्तिकी है, तो मुझे नहीं लगता ट्राइबल जो है, भारती जनता पार योजना जो कानूनों बना है, वो धर्ती पर उतर ना से ही, वो अभी तक को नहीं गिया है, जी मेरा आखरे सवाल यह है कि अभी हाली में करनाटक में चुनाओ हुए हैं, क्या करनाटक चुनाओ में सभी आदिवासी बहु सीटों पर बीजे पी की हार कुछ कहती है, या फि है, उसकी जो ग्यवहार है, जल जातियों के लिए दूसरे गरी समाच के लिए, वो किस तर से है, समझ में आ रहा है, और जहां सरकार सी भारती जन्ता पार्टी की, लंबे अंतर से मतों का और सीट का लंबे अंतर से वहां पराजीत हो गे, और ऐसा लग रहा है कि आने वाले समय में, भारती जन्ता पार्टी को देश के मसदाका, सभी वर्वों की उपहचानले में लगे हैं, और आने वाले चुनाव में उसका गंभीर प्रहाव पड़े है, ननकुमा साय जी आपका बहुत-बहुत शुक्रिया, जन्यवारे, बहुत-बहुत जन्यवारे,